बबाजी आपने तो टीवी चैनल पर ये कहा था कि कौन सी सरकार आपको चाहिए? 40 रुपे पेटरोल वाली सरकार, 300 रुपे सिलेंडर वाली सरकार? मैंने कहा था पुछ पड़ेगा बिजी नमस्कार आप देख रहे हैं जाकता भारत दोस्तों ये सोसल मीडिया भी बहुत जालिम चीज है यहां कब कौन सी नई पुरानी वीडियो वाइरल हो जाए पता ही नहीं चलता दोस्तों आजकल योग गुरू बाबा राम देव जहां भी जाते हैं उनके सस्ते पेट्रोल वाले पूराने वादे को लोग याद दिलाते हैं ओ दोस्तों जो 2014 से पहले का वादा था एक बार फिल बाबा राम देख रिपोर्टरों के बिश तब फंस गए जब उनके पुराने वाले वादे को लोग याद दिलाते हैं पूछा कि बाबा जी क्या हुआ आपका वादा सर इस सरकार में भी पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं आपने तो कहा था कि बीजेपी आएगी तो शायद पेट्रोल डीजल के दाम कम होंगे अब सरकार चलाने के लिए उनको टैक्स भी लेना पढ़ रहा है और देश चलाने के लिए अब बहेंगाई है तो थोड़ी कमाई लोगों को बढ़ाने पड़ेगी थोड़ी मेहनत जादा करने पड़ेगी अब मैं सन्यासी हो कि 18-18 घंटे मेहनत करता हुए तो दूसरे लोग भी थोड़ा मेहनत करेंगे तो कमाई भी धेल लेंगे देश के भलाई हो तो दोस्तों बाबा जी 18 घंटे काम करते हैं इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सेर जरूर कीजिएगा